अगर आपके पास कोई भी स्किल नहीं है, कोई भी अचीवमेंट नहीं है, इनफैक्ट अपने CV में डालने के लिए एक पॉइंट तक भी नहीं है, तो भी ये वीडियो आपको हेल्प करेगी। जब हम अपनी पहली इंटर्नशिप, पहली जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, तो ये सवाल हमारे दिमाग में आएगा ही आएगा कि हमारे CV में अगर एक भी पॉइंट नहीं है तो खाली CV थोड़ी सबमिट करेंगे। तो how do we make a CV without any skills, without any achievements to get that first offer? आज मैं आपको ये बताऊंगी कि जब मैंने एमबीए की और आईआईएम अहमदाबाद में गई तो मैंने बहुत से स्टूडेंट्स को देखा जिनके CV में कोई पॉइंट नहीं था, फिर भी उन्होंने जब अपने CV सबमिट किए तो उनके CV भरे हुए थे। ऐसा क्यों? ऐसे बहुत से पॉइंट्स हैं जो आपको पता भी नहीं है कि आप अपने CV में ऐड कर सकते हो, या पता होने के बावजूद आप उन्हें गलत तरीके से ऐड कर रहे हो। दैट इज वाई आपका CV खाली दिखाई दे रहा है। जितने भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगी उन्हें आपके CV में ऐड होने के लिए एक या दो दिन की भी रिक्वायरमेंट नहीं है, वो आप इसी मोमेंट ऐड कर सकते हो। So let us start off with the very first point, which is profile summary. Profile summary आपके CV में आपके नाम के नीचे दो तीन लाइंस में आती है। ये समरी किसी भी रिक्रूटर को आपके बारे में बताती है अगर उन्हें आपके पूरे CV से गो थ्रू ना करना हो। तो इसमें तीन चीजें आती हैं, आपकी क्वालिफिकेशन, आपकी क्वालिटीज एंड आप किस तरह की अपॉर्चुनिटी सीक कर रहे हो। अपने CV को थोड़ा सा भरा हुआ दिखाने के लिए इट इज़ रिकमेंडेड कि आप एक प्रोफाइल समरी ज़रूर लिखो एंड इसके लिए मैं आपको स्क्रीन पे कुछ सैम्पल्स बता रही हूँ। ये सैम्पल्स को यूज़ करके आप अपनी प्रोफाइल समरी बना सकते हो for any field that you wish to apply to. The second point is that of education. अब आप सोचोगे कि एजुकेशन तो CV में आती ही है, इसमें बताने वाली कौन सी बात है। एजुकेशन को आप किस तरह से मेंशन करते हो उस पर डिपेंड करेगा कि आपके CV की कितनी स्पेस ऑक्यूपाई होती है। एक तरीका एजुकेशन को मेंशन करने का है ये, जो कि मैंने अपने CV में यूज़ किया था। लेकिन ऑन the other hand अगर आपको अपने CV को थोड़ा भरा हुआ दिखाना हो तो आप अपने एजुकेशन कॉलम को इस तरह से मेंशन करोगे। अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ एजुकेशन हेडलाइन का फॉन्ट साइज ज़्यादा है और मल्टीपल लाइंस का इस्तेमाल हुआ है ताकि ज़्यादा स्पेस कवर हो। The third point is that of academic courses. आपने अपने स्कूल, अपने कॉलेज में कितने सारे कोर्सेज पढ़े होंगे। अब वो पॉइंट को आप एज इट इज़ अपने CV में लिख सकते हो, चाहे आपके उसमें मार्क्स अच्छे थे या बुरे। अब अगर तो आपके मार्क्स अच्छे नहीं थे तो आप उसे इस तरह से प्रेजेंट कर सकते हो, एंड अगर आपके मार्क्स अच्छे थे इन that case आप इस तरह का फॉर्मेट यूज करके उन पे एम्फेसाइज कर सकते हो। कोर्सेज डालते समय जस्ट मेक श्योर कि आप बहुत ज़्यादा पॉइंट्स मत लिखो, चार या पांच कोर्सेज मोर देन सफिशिएंट होंगे। Next thing that you can add in your CV are test scores. जब आप अपने स्कूल में थे तो हो सकता है आपने कुछ ऐसे टेस्ट दिए हों जिनके मार्क्स आपके पास अवेलेबल हो, जैसे कि NTSE, या अगर आपने जे डबल ई का एग्ज़ाम लिखा है, या अगर आपने कॉलेज के दौरान कैट का एग्ज़ाम लिखा है, जी मैट का एग्ज़ाम लिखा है, ऐसा कोई भी टेस्ट जो आपने दिया हो उसका स्कोर भी आप अपने CV में ऐड कर सकते हो। अगर आपके इन टेस्ट में मार्क्स अच्छे नहीं भी आए हैं, इवन इन that case कोई भी ऐसा ओलंपियाड जिसमें आपने पार्टिसिपेट किया हो, आप उसके बारे में ज़रूर मेंशन कर सकते हो। उस लाइन को कुछ इस तरह से फ्रेम किया जा सकता है। The next point is quite important, it's called skill set. Skill set के बारे में बताने से पहले let me request you कि अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी है please do like it so that बहुत सारे स्टूडेंट्स जो अपना CV नहीं बना पा रहे उन तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। Let us start with skill set now. Skill set में दो मेजर बाइफर्केशंस हैं। One are your hard skills and the other are your soft skills. Hard skills are the technical skills जो आपके जॉब में आपको बेटर परफॉर्म करने के लिए हेल्प करते हैं। जैसे अगर आपको एक्सेल आता है, पावर पॉइंट आता है, डेटा एनालिटिक्स आता है, तो these are all hard skills. लेकिन सॉफ्ट स्किल्स वो सॉफ्टर एस्पेक्ट्स हैं आपकी पर्सनालिटी के जो आपको बेटर परफॉर्म करने में हेल्प करेंगे, जिस तरह कम्युनिकेशन, क्रिएटिविटी या टीम वर्क। आपके रेफरेंस के लिए मैं आपको स्क्रीन पे एक लिस्ट बता रही हूँ of all the different hard skills as well as soft skills जो कि आप अपने CV में मेंशन कर सकते हो। इसे अपने CV में प्रेजेंट करने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। पहला तरीका है कि आप एक टेबल का इस्तेमाल करो, इससे स्पेस काफ़ी ऑक्यूपाई होती है बट इम्पैक्ट कम होता है। दूसरा तरीका है कि आप इसे बुलेट पॉइंट्स में मेंशन करो, लेकिन उस केस में आपको एग्जाम्पल्स देने पड़ते हैं कि आपने वो स्किल कहाँ और कैसे एक्वायर किया। इस पॉइंट को इलस्ट्रेट करने के लिए मैं आपको एम एस एक्सेल का ही एग्जाम्पल देती हूँ। अगर तो मैंने एक्सेल सीखा हुआ है लेकिन मेरे पास कोई भी प्रूफ नहीं है तो मैं उसे सिंपली टैबुलर फॉर्मेट में शो करूंगी। लेकिन अगर मैंने एक्सेल के ऊपर कोई भी फ्री या पेड कोर्स कर रखा है तो उस पॉइंट को मैं इस तरह से मेंशन करूंगी कि मैंने ये कोर्स किया था, इस डेट को किया था, इस प्लेटफॉर्म से किया था, that is why I have this skill. तो इस तरह से आप अपने सारे स्किल्स को मेंशन कर सकते हो अपने CV में एंड काफ़ी स्पेस भी ऑक्यूपाई कर सकते हो। The next point you can add in your CV are languages. आप जिस भी प्लेस से बिलोंग करते हो वहाँ की नेटिव लैंग्वेज, जैसे मैं पंजाब से हूँ तो मुझे पंजाबी आती है, साथ ही मैं हिंदी, इंग्लिश और अगर कोई फॉरेन लैंग्वेज भी आती हो तो उसे आप यहाँ मेंशन भी कर सकते हो और उसके सामने एक प्रोफिशिएंसी का बार भी बना सकते हो। इस बार के थ्रू आप शो कर सकते हो कि आप उस पर्टिकुलर लैंग्वेज में कितना कंफर्टेबल फील करते हो। जैसे अगर मुझे इंग्लिश में रेट करना हो तो मैं इस तरह से अपनी प्रोफिशिएंसी को रेट कर सकती हूँ। Another important section that can be added in your CV is that of hobbies and interest. बहुत सारे लोग अपने हॉबीज और इंटरेस्ट को सिर्फ दो तीन बुलेट पॉइंट्स में लिख के छोड़ देते हैं, लेकिन अगर आपको उसको बेटर प्रेजेंट करना है तो आप कुछ एग्जाम्पल्स दो जो शोकेस करे कि ये हॉबीज आप किस एक्सटेंट तक परस्यू करते हो। जैसे मान लो कि अगर आपको फिटनेस का बहुत क्रेज है तो क्या आप लिख सकते हो कि आप कितने मंथ से ये जर्नी को परस्यू करते आ रहे हो। या अगर आपको राइटिंग का क्रेज है तो क्या आप मेंशन कर सकते हो कि कोरा, लिंक्डइन, मीडियम जैसे प्लेटफॉर्म्स पे आप लिखते हो? एमबीए करने के बाद मुझे एक चीज़ तो समझ में आ गई थी कि प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है, तो वही पॉइंट को आप बेटर प्रेजेंट कर सकते हो under your hobbies and interest section. The final section that I am going to talk about is references. References का मतलब होता है कि अगर एक रिक्रूटर को आपके बारे में कोई इंफॉर्मेशन वेरीफाई करनी हो तो वो किस पर्सन को रीच आउट कर सकता है। ये आपके प्रोफेसर्स हो सकते हैं, आपके सीनियर्स हो सकते हैं, आपके बॉसेस हो सकते हैं। यहाँ पर आप उनकी डेजिग्नेशन और उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स लिखते हो so that a recruiter can reach out to them. So ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिससे आपको वो पहली अपॉर्चुनिटी तो मिल जाएगी, बट अगर आपको अपने करियर में ग्रो करना है then you need to have more things in your CV like internships, like courses. उसके बारे में एक डिटेल्ड वीडियो मैं यहाँ लिंक करूंगी जो आप ज़रूर देखना। अगर आपका कोई भी डाउट हो उसे कमेंट्स में ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे सात बजे डाला करो जब नई वीडियोस आती हैं। Happy to help you with any questions that you may have. Thank you so much for watching this video and I hope it helps you.